हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात हिंदी बसंत के अंतर्गत पाठ सत्रह veer kunwar Singh. आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये है आपका पाठ सत्रह veer kunwar Singh. और हम आपको बताएंगे बच्चों इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर, साथ ही साथ पाठ का सारांश भी। लेकिन उससे पहले आइए देख लेते हैं एक झलक इस पाठ की, ताकि आप इस पाठ को चाहे तो यहाँ से पढ़ सकते हैं, चाहे अपनी पाठ्य पुस्तक से, लेकिन पाठ को एक बार ज़रूर पढ़ लें। इससे ये होगा बच्चों कि आपको इस पाठ से संबंधित जो प्रश्नों के उत्तर बताए जाएंगे वह अच्छे से समझ आ जाएंगे। आप इन्हें अपनी नोटबुक में नोट करें और उन्हें याद करें। तो देख रहे हैं ना आप, ये है आपका पाठ सत्रह veer kunwar Singh. इसके बाद बच्चों जैसे ही यहाँ पर पाठ समाप्त होता है, हम आपको इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तरों पर लिए चलेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पाठ समाप्त हुआ और यहाँ पर कुछ प्रश्न आपके लिए जिनके उत्तर हम आपको इसी वीडियो में यहाँ पर बताने वाले हैं। तो आप लगातार देखते रहे वीडियो, जुड़े रहे हमारे साथ। और आपने यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें, बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाली प्रत्येक पाठ की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर और पाठ का सारांश। तो बच्चों आपको एक बार फिर से याद दिला दें, आज हम पढ़ रहे हैं कक्षा सात हिंदी बसंत के अंतर्गत पाठ सत्रह veer kunwar Singh. और हम आपको बता रहे हैं इस पाठ का सारांश और साथ ही साथ प्रश्नों के उत्तर भी। तो सबसे पहले बच्चों जान लेते हैं पाठ का सारांश। आप पाठ को अपनी पाठ्य पुस्तक से पढ़ना ना भूलें। ध्यान रहे बच्चों, इस पाठ में सन अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के योद्धा कुंवर सिंह की वीरता और साहस का वर्णन किया गया है। अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने पर आठ अप्रैल सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को मंगल पांडे को फांसी दे दे, दे दी गई थी। कब दी गई थी बच्चों? याद रखें आप, मंगल पांडे को फांसी कब दी गई थी? आठ अप्रैल सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। दस मई सन अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में भारतीय सैनिकों ने अंग्रेजों के विरुद्ध आंदोलन किया। ग्यारह मई को उन्होंने दिल्ली पर कब्जा कर बहादुर शाह जफर को भारत का शासक बना दिया। तो इतना याद रखेंगे ना बच्चों। इसके बाद आगे पढ़ते हैं। सन अठारह सौ सत्तावन में ब्रिटिश सरकार की जड़ें हिलाने वाले स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख सेनानी थे मंगल पांडे। कौन थे? मंगल पांडे। नाना साहेब, तात्या टोपे, वक्त खान, अजीमुल्ला खान, रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, कुंवर सिंह, मौलवी अहमदुल्ला, बहादुर खान, राव तुलाराम आदि इसमें शामिल थे। इस आंदोलन में कुंवर सिंह जैसे वयोवृद्ध व्यक्ति ने भी ब्रिटिश शासक के खिलाफ, यानी कि ब्रिटिश शासन के खिलाफ बहादुरी के साथ युद्ध किया। आगे, veer kunwar Singh का जन्म सत्रह सौ बयासी में बिहार के शाहाबाद जिले के जगदीशपुर रियासत में हुआ था। उनके माता-पिता पंचरतन कुंवर और साहबजादा सिंह थे। कुंवर सिंह अपने पिता की तरह ही वीर, स्वाभिमानी और उदार थे। कैसे थे? अपने पिता की तरह वीर, स्वाभिमानी और उदार थे। पिता की मृत्यु के बाद अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी में उन्होंने जगदीशपुर रियासत की जिम्मेदारी संभाली। उन्होंने अंग्रेजी सरकार से डटकर लोहा लिया। 25 जुलाई सन अठारह सौ सत्तावन को दानापुर की सैनिक टुकड़ी ने विद्रोह कर दिया और वे सोन नदी पार कर आरा की ओर चल पड़े। कुंवर सिंह ने आरा पर विजय प्राप्त कर ली। उस समय आरा क्रांति का मुख्य केंद्र बन गया। जमींदारों का अंग्रेजों के साथ सहयोग और आधुनिक शस्त्रों की कमी के कारण अंग्रेजों ने जगदीशपुर पर कब्जा कर लिया, लेकिन कुंवर सिंह ने हार नहीं मानी और वे भावी संग्राम की योजना में तुरंत लग गए। उन्होंने, किसने? कुंवर सिंह ने सासाराम से मिर्जापुर, रीवा, कालपी, कानपुर, लखनऊ, आजमगढ़ में क्रांति की आग को जलाए रखा। लगातार अंग्रेजों से युद्ध करते हुए कुंवर सिंह ने 22 मार्च सन अठारह सौ अट्ठावन को आजमगढ़ पर कब्जा कर लिया। अंग्रेजों के आक्रमण करने पर उन्हें दोबारा भी हराया और कुंवर सिंह 23 अप्रैल सन अठारह सौ अट्ठावन को स्वतंत्रता का विजय झंडा लहराकर जगदीशपुर चले गए। लेकिन इसके तीन दिन बाद 26 अप्रैल सन अठारह सौ अट्ठावन को veer kunwar Singh का निधन हो गया। समझ गए ना बच्चों? इसके बाद आगे क्या हुआ, चलिए पढ़ते हैं। veer kunwar Singh युद्ध कला में पूरी तरह कुशल थे। वे अत्यंत चतुर और साहसी योद्धा थे। उन्होंने अनेकों बार अंग्रेजों को चकमा दिया। एक बार गंगा नदी को पार करने के लिए अंग्रेज अधिकारी डगलस को झूठी खबर में फंसाकर अपनी सेना के साथ शिवराजपुर से गंगा पार कर गए। कुंवर सिंह कुशल योद्धा, यहाँ पर आप ध्यान दें बच्चों, कुंवर सिंह कुशल लिखे यहाँ पर, कुशल योद्धा के साथ साथ सामाजिक कार्य भी करते थे। उन्होंने अपने समय में निर्धनों की सहायता की, कुएं खुदवाए, यहाँ पर आप कुएं लिखें, कुएं खुदवाए, तालाब बनवाए। वे अत्यंत उदार और संवेदनशील व्यक्ति थे। लोक भाषाओं में आज भी उस वीर सेनानी का यशगान किया जाता है। तो समझ गए ना बच्चों, ये था यहाँ पर veer kunwar Singh पाठ का सारांश। इसे आप अपनी नोटबुक में नोट भी कर सकते हैं और इसे अच्छी तरह समझें और याद करें।
ठीक है बच्चों, तो ये आपका पाठ सत्रह veer kunwar Singh पाठ का सारांश। इसके बाद आइए आगे देख लेते हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। तो आप किस प्रकार से लिखेंगे बच्चों, चलिए जान लेते हैं यहाँ पर अभ्यास प्रश्न उत्तर में। पहला प्रश्न है बच्चों, veer kunwar Singh के व्यक्तित्व की कौन-कौन सी विशेषताओं ने आपको प्रभावित किया? तो आपने पाठ तो पढ़ा होगा बच्चों, veer kunwar Singh के व्यक्तित्व की विशेषताएं आपने देखी होंगी, तो आपको किन किन्हों ने जो है प्रभावित किया, कौन सी विशेषताएं आपको अच्छी लगी, चलिए देख लेते हैं उत्तर में। तो उत्तर आप इस प्रकार से लिखें बच्चों, veer kunwar Singh भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के वयोवृद्ध सिपाही थे। उनके व्यक्तित्व की निम्न विशेषताएं मुझे प्रभावित करती हैं। और क्या-क्या विशेषताएं, नंबर एक लिखेंगे आप, हेडिंग डाल के लिखें साहस। नंबर एक, साहस। कुंवर सिंह का पूरा जीवन ही उनके साहसपूर्ण कार्यों से भरा है, जैसे उनके द्वारा स्वयं ही अपनी घायल भुजा को काटकर गंगा में समर्पित कर देना साहस का सबसे अद्वितीय उदाहरण है। दूसरी विशेषता थी उनकी उदारता। कुंवर सिंह का व्यक्तित्व बड़ा ही उदार था। उनकी माली हालत अच्छी न होने के बावजूद वे निर्धनों की हमेशा सहायता करते थे। इसी उदारता के फलस्वरूप उन्होंने कई तालाबों, कुओं, स्कूलों और मार्गों का निर्माण किया। अगला है बच्चों, अगली विशेषता उनकी स्वाभिमानी। तो कुंवर सिंह जो है स्वाभिमानी व्यक्ति थे। यह इसी बात से पता चलता है कि वयोवृद्ध यानी कि वृद्ध होने के बाद भी उन्होंने अंग्रेजों के आगे अपने घुटने नहीं टेके और अंतिम सांस तक संघर्ष करते रहे। तो कैसे थे वो स्वाभिमानी। चौथा जो है, चौथी विशेषता बच्चों, सांप्रदायिकता और सद्भावना की उनके अंदर भावना थी। लिखेंगे सांप्रदायिकता या सांप्रदायिक सद्भाव में कुंवर सिंह की गहरी आस्था थी, इसलिए इब्राहिम खां और किफ़ायत हुसैन उनकी सेना में धर्म के आधार पर नहीं अपितु कार्यकुशलता और वीरता के कारण उच्च पद पर आसीन थे। उनके यहाँ हिंदुओं और मुसलमानों के सभी त्यौहार एक साथ मिलकर मनाए जाते थे। तो आइए ना बात समझें बच्चों, किस प्रकार से आप जो है अपना पहले प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। ये आपका पहला प्रश्न है और उसका उत्तर आप इसी प्रकार से पॉइंट बनाकर और विशेषताएं लिख सकते हैं। अगला है बच्चों दूसरा प्रश्न, कुंवर सिंह को बचपन में किन नामों किन कामों में मजा आता था? तो जैसे आपको आता है ना कई काम बचपन में आपने किए होंगे, उछल कूद और खेल कूद, तो इसी प्रकार से कुंवर सिंह को बचपन में किन कामों में मजा आता था, क्या उन्हें उन कामों से स्वतंत्रता सेनानी बनने में कुछ मदद मिली? तो आप जो है उत्तर में लिख सकते हैं बच्चों, कुंवर सिंह को बचपन में घुड़सवारी, तलवारबाजी और कुश्ती लड़ने में मजा आता था। इन्हीं कार्यों के कारण उनके अंदर साहस और वीरता का विकास हुआ, जिससे वे आगे जाकर अंग्रेजों से लोहा ले सके।
अगला तीसरा प्रश्न है बच्चों, सांप्रदायिक सद्भाव में कुंवर सिंह की गहरी आस्था थी, पाठ के आधार पर कथन की पुष्टि कीजिए। तो आपने पाठ तो पढ़ लिया होगा बच्चों। चलिए उत्तर में इस प्रकार से लिखें, सांप्रदायिक सद्भाव में कुंवर सिंह की गहरी आस्था थी, उन्होंने कभी धर्म संबंधी भेदभाव नहीं किया, इसलिए इब्राहिम खां और किफ़ायत हुसैन उनकी सेना में धर्म के आधार पर नहीं अपितु कार्यकुशलता और वीरता के कारण उच्च पद पर आसीन थे। उनके यहाँ हिंदुओं और मुसलमानों के सभी त्यौहार एक साथ मिलकर मनाए जाते थे। उन्होंने पाठशाला और मकतब भी बनवाए और सभी की शिक्षा की समान व्यवस्था की। तो इस प्रकार से आप अपने इस तीसरे प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। बात करते हैं बच्चों यहाँ पर चौथा प्रश्न है, पाठ के किन प्रसंगों से आपको पता चलता है कि कुंवर सिंह साहसी, उदार और स्वाभिमानी व्यक्ति थे? तो आपने प्रसंग तो अभी बहुत सारे पढ़ लिए थे बच्चों, उनकी विशेषताएं उससे पता चल जाता है कि साहसी थे, उदार थे और स्वाभिमानी थे। चलिए उत्तर में आप इस प्रकार से लिखें, अंग्रेजी सेना से मुकाबला करते समय उनके हाथ में गोली लग गई जिससे जहर फैलने की आशंका थी। तब कुंवर सिंह ने तत्काल अपनी भुजा यानी कि उसी समय अपनी भुजा काटकर गंगा को समर्पित कर दी। यह उनके साहस का सबसे अद्वितीय उदाहरण है। उनकी सेना में हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों के लोग थे। जनता की भलाई के लिए कुएं, धर्मशाला, पाठशाला आदि निर्माण करवाए गए। आजीवन अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष उन्होंने किया। इस प्रकार भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में कुंवर सिंह हमेशा अपने साहस, उदारता और स्वाभिमान के लिए याद किए जाएंगे। आई ना बात समझ में? ये चौथा प्रश्न है और उसका उत्तर आप ठीक इसी प्रकार से लिख सकते हैं बच्चों, साथ साथ याद भी करें। पांचवा प्रश्न है, आमतौर पर मेले मनोरंजन, खरीद फरोख्त और मेलजोल के लिए होते हैं। veer kunwar Singh ने मेले का उपयोग किस रूप में किया? तो आप समझ गए बच्चों, पाठ को पढ़ लिया होगा आपने, किस रूप से किया था उन्होंने मेले का उपयोग। उत्तर में लिखेंगे, आमतौर पर मेले मनोरंजन, खरीद फरोख्त एवं मेलजोल के लिए होते हैं, किंतु veer kunwar Singh ने मेले का उपयोग अंग्रेजी शासन के विरुद्ध क्रांतिकारी गतिविधियों को संचालित करने, गुप्त बैठकों में योजनाओं को बनाने और उन्हें क्रियान्वित करने के लिए किया था। आई ना बात समझ में? ये पांचवा प्रश्न और उसका उत्तर। अगला प्रश्न है बच्चों छठा, सन अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन में भाग लेने वाले किन्हीं चार सेनानियों पर दो दो वाक्य लिखिए। तो आप क्या करेंगे, सब पे दो दो वाक्य लिखेंगे, उत्तर लिखेंगे। सबसे पहले तात्या टोपे, और तात्या टोपे का जन्म अठारह सौ चौदह में हुआ था। उनका पूरा नाम रघुनाथ राव पांडु येवलेकर था। जून अठारह सौ अट्ठावन से लेकर अठारह सौ उनसठ तक तात्या टोपे अंग्रेजों के विरुद्ध पूरी शक्ति से लड़ते रहे। तो पहला हो गया तात्या टोपे। उसके बाद दूसरे नंबर पर लिखेंगे आप मंगल पांडे। तो मंगल पांडे का जन्म 19 जुलाई अठारह सौ सत्ताईस को वर्तमान उत्तर प्रदेश, जो उन दिनों संयुक्त प्रांत आगरा व अवध के नाम से जाना जाता था, के बलिया जिले में स्थित नागवा गांव में हुआ था। भारत की आज़ादी की पहली लड़ाई अर्थात अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत मंगल पांडे से हुई। जब गाय व सुअर की चर्बी लगे कारतूस लेने से मना करने पर उन्होंने विरोध जताया। इसके परिणाम स्वरूप उनके हथियार छीन लिए जाने व वर्दी उतार लिए लेने का फौजी हुक्म हुआ। मंगल पांडे ने उस आदेश को मानने से इनकार कर दिया और उनतीस मार्च सन अठारह सौ सत्तावन को उनकी राइफल छीनने के लिए आगे बढ़े अंग्रेज मेजर अफसर मेजर ह्यूसन पर आक्रमण कर दिया। तो इस प्रकार से आप जो यहाँ पर मंगल पांडे के बारे में लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों तीसरे जो है सेनानी थे बहादुर शाह जफर, और बहादुर शाह जफर के बारे में लिखेंगे। बहादुर शाह जफर जो कि सत्रह सौ पचहत्तर से अठारह सौ बासठ तक सेना से जुड़े रहे भारत में, और यहाँ पर जो है भारत में मुगल साम्राज्य के आखिरी शहंशाह जो थे और उर्दू भाषा के माने हुए शायर भी थे। उन्होंने अठारह सौ सत्तावन के प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में भारतीय सिपाहियों का नेतृत्व किया। युद्ध में हार के बाद अंग्रेजों ने उन्हें बर्मा, जिसे अब क्या म्यांमार के नाम से जाना जाता है, भेज दिया और उनकी मृत्यु हुई। तो कौन थे ये? बहादुर शाह जफर। नंबर चार पर आप लिख सकते हैं बच्चों रानी लक्ष्मीबाई के बारे में। अच्छी कहानियाँ पढ़ी है आपने, उनकी कविताएं भी पढ़ी हैं। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे? तात्या टोपे और रानी की संयुक्त सेनाओं ने ग्वालियर के विद्रोही सैनिकों की मदद से ग्वालियर के एक किले पर कब्जा कर लिया। सत्रह जून अठारह सौ अट्ठावन को ग्वालियर के पास कोटा की सराय में ब्रिटिश सेना से लड़ते लड़ते रानी लक्ष्मीबाई ने वीरगति प्राप्त की। लड़ाई की रिपोर्ट में ब्रिटिश जनरल ह्यूरोज ने टिप्पणी की कि रानी लक्ष्मीबाई अपनी सुंदरता, चालाकी और दृढ़ता के लिए उल्लेखनीय तो थी, साथ ही साथ विद्रोही नेताओं में सबसे अधिक खतरनाक भी थी। तो आई ना बात समझ में, किस प्रकार से आप रानी लक्ष्मीबाई के बारे में लिखेंगे। और ये है बच्चों, ध्यान दें आप, ये आपका छठा प्रश्न था और इसका उत्तर आप लिख सकते हैं अलग अलग नेताओं के बारे में, तात्या टोपे के बारे में, मंगल पांडे के बारे में, बहादुर शाह जफर के बारे में और रानी लक्ष्मीबाई के बारे में। इसके बाद बच्चों आगे आते हैं आपके लिए भाषा से संबंधित प्रश्न। तो आप ध्यान दें यहाँ पर प्रश्न सातवां है आपका। आप जानते हैं कि किसी शब्द को बहुवचन में प्रयोग करने पर उसकी वर्तनी में बदलाव आता है। जैसे सेनानी एक व्यक्ति के लिए प्रयोग करते हैं और सेनानियों एक से अधिक के लिए। समझ गए ना आप, सेनानी एक के लिए और सेनानियों अधिक के लिए। सेनानी शब्द की वर्तनी में बदलाव यह हुआ कि अंत में वर्ण सेनानी, अंत में क्या वर्ण था? नी था। नी की मात्रा दीर्घ ती से ह्रस्व वी. एक बार फिर से ध्यान दें बच्चों, यहाँ पर जो है सेनानी शब्द की वर्तनी में बदलाव यह हुआ कि अंत में वर्ण नी, क्योंकि सेनानी के अंत में क्या था? नी था। नी की मात्रा दीर्घ, यहाँ पर आप ध्यान दें नी यानी उसमें किसकी मात्रा थी? बड़ी की मात्रा से ह्रस्व ई, और क्या हो गया? नी। क्या हो गया? नी। नी यानी कि छोटी हो गई। आपने देखा सेनानी में जो है बड़ी नी, बड़ी ई की मात्रा थी, नी था तो सेनानी था, क्या था? नी। और उसमें किसकी मात्रा थी? बड़ी ई की मात्रा थी। और यहाँ से क्या हो गया? सेनानियों, तो नी में क्या हो गई? छोटी ई की मात्रा हो गई। हो गई। ऐसे शब्दों को जिनके अंत में दीर्घ इकार होता है, बहुवचन बनाने पर वह इकार यानी कि छोटी ई की मात्रा में बदल जाता है। यदि शब्द के अंत में ह्रस्व इकार होता है यानी छोटी की मात्रा होती है तो उसमें परिवर्तन नहीं होता। जैसे दृष्टि से दृष्टियों, यहाँ पर दृष्टि, यहाँ पर छोटी की मात्रा है तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि बहुवचन बनाने पर भी छोटी की मात्रा रह जाती है। नीचे दिए गए शब्दों के वचन बदलिए, तो इसी प्रकार से इनके वचन आपने बदलने हैं। किनके? नीति, स्थिति, जिम्मेदारियों, सलामी, स्वाभिमानियों और गोली। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप? यहाँ पर इस प्रकार से लिखें नीति का नीतियों, क्योंकि यहाँ पर छोटी की मात्रा है तो इसमें भी बहुवचन बनाते समय छोटी की मात्रा हो गई। यहाँ पर जो है छोटी की मात्रा है तो यहाँ पर भी छोटी रही। कैसे? स्थिति और स्थितियों, जिम्मेदारियों, तो यहाँ पर भी छोटी की मात्रा और यहाँ पर जो है ये क्या हो गई? बड़ी की मात्रा हो गई, जिम्मेदारी। और यहाँ पर जो है सलामी और सलामियों, जहाँ पर बड़ी की मात्रा होती है वहाँ पर छोटी हो जाती है, तो सलामी, सलामी और सलामियों। इसी प्रकार से स्वाभिमानियों, तो यहाँ पर क्या हो गया? बड़ी हो गई, स्वाभिमानी। और गोली यहाँ पर और गोलियों। तो ध्यान दें बच्चों, और इसी प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं। तो बच्चों इस प्रश्न के साथ ही, इस प्रश्न के उत्तर के साथ ही इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर समाप्त होते हैं। इसी प्रकार आप लगातार देखते रहें अपने सारे प्रश्नों के उत्तर बच्चों, और जुड़े रहें हमारे साथ। आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। तब तक लगातार देखते रहें और चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य कर दें, बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको प्रत्येक आने वाले पाठ की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे।